Hello dear learners, welcome back to my channel. आज हम discuss करने जा रहे हैं, Theories of Personality सीरीज का Part 3. अगर आपने पहले दो parts मिस कर दिये हैं, तो उसका link मैंने description box में दे दिया है. और एक बहुत जरूरी बात, अगर आप चाहते हैं कि आपका कोई भी lecture मिस ना हो, तो आप चैनल को subscribe कर सकते हैं, और complete knowledge gain कर सकते हैं. आज का हमारा जो video lecture है, वो Ericsson's Psychosocial Theory के वारे में है. इस lecture के अंदर मैंने 8 stages discuss करी हैं, और हर stage को proper examples के साथ explain किया है. तो let's start with today's lecture. Theory का नाम है Ericsson's 8 Stages of Psychosocial Development. इस theory को देने वाले psychologist का नाम है Eric Ericsson, उन्हें stage theorist भी बोला जाता है, क्योंकि उन्होंने stages के अंदर इंसान की फित्रत को study किया था. तो जैसे कि पिछले lectures में मैंने आपको बताया था, कि Freud की theory को criticize किया गया, क्योंकि उन्होंने culture के ऊपर study नहीं की थी. तो इस theory के अंदर उस part को बहुत ही अच्छे से include किया गया. साथ के साथ Ericsson ने एक बात बोली, कि हर एक culture दूसरे culture से अलग है. तो theory को समझते समय अपने culture के हिसाब से उसको amend यानि change किया जा सकता है. तो देखते हैं कि 8 stages क्या थी और उसकी implications क्या हो सकती है. Stage 1 Stage 1 का नाम है trust versus mistrust. तो ये stage इंसान की जिन्दगी में पैदा होने से लेके एक साल तक की उमर आने तक रहती है. Explanation देखिए. ये वो stage है जिस stage के अंदर एक छोटा बच्चा ये सीखता है कि अब हम बड़ों के उपर हम मतलब अपनी बातों को उसके उपर हम trust कर सकते हैं बड़ों के उपर. हम जैसे आपने देखा होगा कि बच्चा जब रोता है तो वो मा से दूद मांगता है. तो ये होता है उनके उपर trust करना. इस stage के अंदर ये देखा गया कि जो mothers responsive थी यानि बच्चे के रोते ही उसके तरफ ध्यान देती थी, उसका देख भाल करती थी अच्छे से, तो उन बच्चों के अंदर feeling of trust जो थी वो आने लग गई थी. वो बच्चे world को safe समझने लग गए थे और लोगों के behavior को predict करते थे कि मैं रोऊंगा तो घर में कोई न कोई मुझे उठा आई लेगा. अब क्या हुआ जो बच्चे जिनको प्यार नहीं मिला या जिनके उपर किसी ना किसी तरीके की cruelty हुई या उनकी जो जरूरते थी, उसे किसी ने पूरा नहीं किया, उन बच्चों के अंदर feeling of mistrust आने लग गई, वो लोगों के उपर trust नहीं कर पाते थे. अब देखो हमने इसकी implication organizational life में कैसे आती है, इसको समझना है. अब इसके अंदर trust और mistrust की stage कब आती है, जब हम एक job में नए नए गए होते हैं. उस समय हमें नहीं पता आता कि वहां के लोग कैसे हैं. हम उनके उपर dependent होते हैं कि वो हमें बताएं कि यहां पर काम किस तरीके स होता है. अब होगा क्या? अगर तो नए जगा पे लोग आपकी help करेंगे, आपको guidance देंगे, तो धीरे धीरे आप उन लोगों के उपर trust develop कर लोगे. लेकिन अगर इससे उल्टा हो गया कि किसी ने आपकी help नहीं की, किसी ने जब जरूरत पड़ी आपके साथ खड़ा नहीं हुआ, तो आपके अंदर mistrust की जो feeling है वो develop हो जाएगी. तो इस तरीके से first stage में trust को बुला गया कि जब आपकी जरूरतों का लोगों ने ध्यान रखा, mistrust को बुला गया कि जब आपकी जरूरतों का दूसरों ने ध्यान नहीं रखा, तो ये थी पहली stage. Now comes stage 2. Stage 2 का नाम है autonomy versus shame. Shame की जगा doubt word भी use किया गया है. ये stage आती है एक साल से लेके तीन साल तक के बच्चे की. तो ये कौन सी stage है? जिस stage में बच्चा अब दुनिया के बारे में थोड़ा थोड़ा जानना शुरू करने लग जाता है. वो अपने actions को control करता है. आपने देखा होगा बच्चे finger point करते हैं कि मुझे ये दे दो, मुझे ये चाहिए. तो ये वो वाली stage है. अब इस stage के अंदर क्या होगा? अगर तो बच्चे को snub मतलब दबाया जाएगा. वो जो करेगा उसको मना किया जाएगा कि ऐसे नहीं करना तो गलत है या उसे गूरा जाएगा. तो उसके अंदर जो self-esteem है वो कम होने लग जाएगी. वो initiative नहीं लेगा, वो कुछ और नया नहीं करेगा, वो slow हो जाएगा life में. तो ये वो stage है. अब organization life में इसकी implication क्या होगी? सबसे पहले देखो. ये stage तब आती है जब आप नए नए जौब पे गए और आपको training मिल गई initial मतलब starting की training मिल गई. अब आप चाहोगे कि आप अपने actions को खुद control करो, autonomy मतलब आपको freedom मिले, आप जो चाहे वो आगे आके कर पाओ. अगर तो आपको आगे आके काम करने पे criticize किया जाएगा, बोला जाएगा कि तुम गलत हो, तुमने जो किया है वो बिल्कुल एक mistake है, त तो इस stage के अंदर जो दूसरों का वहवार आपके साथ होगा, उसके कारण या तो आपके अंदर autonomy आएगी, मतलब freedom, कि मैं अपना काम खुद करने के काबिल हूँ और मैं करूंगी, या आपके अंदर shame या doubt आ जाएगा, कि मैं जो करती हूँ वो गलत है, तो वो doubt आने लग कोई भी नया काम करने से पहले आपको घबराट होगी कि कहीं मैं गलत तो नहीं, तो ये वो वाली stage थी, now comes stage 3, stage 3 का नाम है initiative versus guilt, ये stage कब आती है life में, जब बच्चा 3 साल से लेके 6 साल तक की उमर में होता है, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर बच्चे दोस्त बनाना शु स्कूल गए हैं, तो वो social interactions करते हैं, वहाँ उनके friends बनते हैं, वो उनके साथ खेलते हैं, बच्चों के अंदर self confidence आता है, कि हाँ भी मैं अकेला स्कूल जाता हूँ, वहाँ पर खाना खुद खाता हूँ, इस तरीके से confidence उसके अंदर आना शुरू हो जाता है, purpose हो जाता है, क एक purpose मिल जाता है life को, तो वो initiative बच्चा लेता है, कि अब मैंने अपना काम जो है, वो खुद देखना है, अब होगा क्या, अगर तो कोई initiative लिया और वो गलत हो गया, या parents ऐसे हैं, कि वो बहुत जादा बच्चे को डांटते हैं, तो बच्चे के अंदर feeling of guilt आनी शुरू हो होते हैं, कि तुने दोस नहीं अच्छे बनाए, तो स्कूल में पढ़के क्यों नहीं आया, इस तरीके की चीजी होएंगी, तो guilt आजाएगा, अगर उनको शाबाशी मिलेगी, तो उनके अंदर initiative की भावना और जादा आ जाएगी, तो organizational life में क्या होगा, organizational life में ऐसे होगा, क employees जो हैं, अब वो creative बन के आगे आना चाते हैं, creativity की सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है, अगर creativity गलत हो गई, तो उसको इतना guilt दिया, कि भई तुने तो organization के पैसे खराब कर दिये, तु घटिया employee है, तु अच्छे से काम नहीं करता, तो उसके अंदर guilt की feeling आ जाएगी, on the other hand, अगर उसको motivate किया, उसके साथ अच्छा behavior किया, तो उसके अंदर initiative आएगा, वो आने वाले time में और नए नए काम आगे आके करेगा, अब हम आगे stage number 4 पे, इस stage का नाम है industry versus inferiority, age देखिए, 6 साल से लेके 12 साल तक, इस stage के अंदर अब बच्चा जो है, बड़ा हो गया है, अब वो अपने आपको ना दूसरे बच्चों के साथ compare करता है, school के काम में, sports में, social activities में, family life में, हर चीज में compare करता है, और जहां पर उसको अगर ये लगा कि हां मैं भी इनके बराबर हूँ, फिर हो गई industry, अगर उसको लगा कि मैं पीछे रह गया, मैंने इनके जितना अच अगर वो काम कर रहा है, अच्छे से कर रहा है, work hard कर रहा है और उसकी गिंती अच्छे employees में हो गई, तो industry, अगर वो unsuccessful है, उसके efforts ठीक नहीं हो रहे, उसकी बार बार boss जो है, उसको criticize करता है, तो उसके अंदर inferiority या self-esteem की भावना low हो जाती है, और जो उसके लिए आगे चलक बुरी होती है, अब life और आगे बड़ी, अब हम आगे stage number 5 पे, stage 5 का नाम है identity versus role confusion, 12 साल से लेके 18 साल तक की उमर है ये, adolescence की उमर है, जिसके अंदर अब बच्चा क्या सोचने लग गया है, who am I, मैंने आगे जाके life में क्या करना है, मैं क्या बनना चाहते हूँ, तो जो adolescence successful ह हो जाते हैं इस बात को डूणने में कि मैंने आगे जाके क्या करना है, उन्हें अपनी सोच के उपर belief आ जाते है, कि हाँ मेरी सोचने की शक्ती ठीक है, मैं problems को अच्छे से solve कर सकती हूँ, जो इस stage में सही answer नहीं डूण पाते, वो role confusion में चले जाते हैं, कि मेरा मकसद क्या ह मैंने करना क्या है, पता ही नहीं लगता, same happens in the job also, हार एक employee contribution करता है, जहां पर वो काम करता है, वो अपने आपको एक high performing member show करना चाहता है, वो चाहता है कि management उसको इजज़त की निगा से देखे, अगर तो ये हो गया, फिर तो आगई identity, अगर वो सब के सामने अपने आपको अच्छा साबित नहीं कर पा रहा, management के आगे उसकी identity कहीं खोकर रह गई है, तो आगई role confusion, अब जैसे जैसे जिन्दगी बड़ी, stages भी बड़ी इस theory की, stage 6, that is intimacy versus isolation, उमर है 20 साल से लेके 40 साल तक की, अब जिन लोगों ने अपने sense को पा लिया, अपने आपको समझ लिया, उन relationship में जाने को त्यार है, ऐसे लोग जिनको ये लगता है कि मेरा experience life का ठीक है, अच्छा है, वो किसी से प्यार करेंगे relationship में जाएंगे, जिनके अंदर low self-esteem हो गई, वो loneliness, अकेले पन की तरफ जाएंगे, emotionally अपने आपको वो तूटा हुआ पा सकते हैं, तो यहाँ पर organization में क् game होता है, अगर साथ वाले workers के साथ, employees के साथ, आपकी अच्छे relations develop हो गए, तो you will have intimacy towards your job, otherwise आप अपने काम के अंदर खुद को अकेला पाऊगे, system के अंदर खुद को अकेला ही पाऊगे, stage 7, stage का नाम है generativity versus stagnation, उमर 40 से लेके 60 साल, यहाँ पर क्या है, अब इनसान ये देखना चाहता है कि क्या मैंने contribute करा जिन्दगी की तरफ कुछ, क्या मेरी activities कुछ माइने रखती हैं, अगर तो लगती हैं, फिर उसको लगता है कि मैंने कुछ generate किया, मैंने कुछ पाया, अगर उसको लगता है कि मेरा काम किसी मकसद का नहीं था, मैंने कहीं पर अपना निशान, यानि I have not left a mark, कहीं पर मुझे जानना नहीं जाता, कहीं पर मेरे को पहचानना नहीं जाता, तो वो अपने आपको stagnation में feel करता है, organization के अंदर, जब आप इस stage में होंगे, तो generativity की stage में आप ये सोचोगे कि अब मैं किसी को सिखाऊं, कुछ नया सिखाऊं, mentor मतलब मैं किसी का guru बनो, कुछ सिखाऊं, ये वो stage है, अगर आपको ये लगा कि मैंने ही अच्छे से नहीं किया, तो आप किसी को सिखाने की भावन कैसे लाओगे, फिर आपके अंदर आजाएगी feeling of stagnation, कि मैं system के अंदर कहीं रह गया, पीछे रह गया, now comes stage 8, stage 8 का नाम है integrity versus despair, उमर है 60 साल और उससे आगे की उमर, अब जिन लोगों को अपनी जिन्दगी के उपर proud की feeling है, कि हाँ मैंने बहुत कुछ पाया, कुछ regrets तो हैं life के अंदर, लेकिन अगर ये लग रहा है कि हाँ मैंने बहुत कुछ पाया है, तो आपके अंदर integrity की भावना generate हो जाएगी, लेकिन अगर ऐसी feeling नहीं है, feeling उल्टी है इससे, मतलब would have, काश मैंने ये किया होता, काश मैंने ऐसे ना किया होता, ये वाली सोच है, तो despair है, म पतलब आप दूसरों को negative देखोगे, depression में आ जाओगे और बीती हुई जिन्दगी की तरफ आपकी सोच बहुत negative हो जाएगी, अब आ जाती है सबसे जूरी बात, ये paper में अगर एक question आ जाए, तो कैसे याद रखना है, आईए देखें कैसे याद रखना है, तो मैं आपको देने जा रही हूँ एक chart, जिसकी मदद से आपको इस theory के कभी भी positive और negative outcomes जो है stages के कभी नहीं भूलेंगे, let's discuss that chart, देखिए, ये है stages, trust versus mistrust, इसके अंदर positive, आप लोगों के उपर trust करोगे, negative, fear, किसी के उपर विश्वास नहीं आएगा जिन्दगी में, दूसरी, autonomy versus shame, आप अपने आप self sufficient होगे, independent होगे, negative, अपने आप पर ही doubt है कि पता नहीं मेरे से होना है के नहीं होना, initiative versus guilt, positive है आप नए नए तरीके ढूंडोगे, नए काम करने के, guilt, डर लगेगा कुछ नया करने से, industry versus inferiority, self of compliance, मैंने बहुत कुछ पा लिया, मैं बढ़िया हूँ, negative, inferiority, मैं बढ़िया, नहीं हूँ, मैं पीछे रह गई, identity versus role, मेरे को पता है मैंने क्या करना है, negative, मुझे नहीं पता मैंने क्या करना है, intimacy versus isolation, लोगों के साथ प्यार, दूसरा, किसी के साथ relationship में जाने का डर, generativity versus stagnation, कि मैंने contribute कर दिया life की तरफ, negative, मैं कुछ भी नहीं कर पाई जिंदगी में, stages last, integrity versus disappear, मेरे दिमाग में unity है, कि मैंने जिंदगी में बहुत अच्छा पाया, family को जोड के रखा, negative, regret है, कि काश मैं ये कर पाती, So this was the complete discussion of the theory, thank you very much, अगली series में अगली theories हम discuss करेंगे, तो wait for the new part, I will be back soon, thank you everyone.